तो आज हम बात करने वाले हैं पुरानी टीम godlike और नई टीम godlike के बारे में। हम जानेंगे कि क्या वो गलतियां थी जिनकी वजह से जो पुरानी टीम godlike थी वो थोड़ा स्ट्रगल ज्यादा करी थी, एंड क्या वो अच्छे चेंजेस हैं जिनकी वजह से जो नई बनी टीम godlike है ये बहुत ज्यादा तबाही मचा रही है सारी लॉबीज के अंदर। वीडियो को भी लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Let's begin the video. So ये है godl की ओल्ड लाइनअप, और ओल्ड लाइनअप के अंदर तुम्हें पता है रोल्स कुछ इस तरीके से डिफाइन थे कि शैडो वाज the one जो कि अंदर घुसता था और जो एंट्रीज निकालता था। शैडो आइजलिंग भी करता है, शैडो पहला इनिशियल एंट्री फ्रैगिंग का काम भी करता है। फिर शैडो के साथ पीछे जीगॉड आता है कवर देने के लिए, साथ के साथ क्लच गॉड भी देखेगा, और जॉनी जो वो पीछे रहता था। So call it it was a kind of one three split, but जिसमें jonathan वो था प्लेयर जो कि पीछे रहता था, फ्री हैंड नहीं खेलता था, हल्का पीछे रहता था Johnny for the cover fires, and बाकी तीन players they were the one जो कि एंट्री करते थे। So this strategy was not at all working good for team Godlike. Like look at this game play. अब तुम देखोगे यहाँ पे शैडो नॉकआउट हो चुका है। सो शैडो वो बंदा है जो अपनी टीम से स्काउटिंग के लिए सबसे पहले आगे जाता है, एंड this is something जो आप सब जानते हैं कि जब भी एंट्रीज होती है शैडो वो बंदा बंदा जो सबसे पहले नॉकआउट होता है, क्योंकि शैडो का काम है वो एंट्री फ्रैगिंग का। Now look at this game play. Johnny पीछे बैठा कवर देने के लिए, शैडो ऑलरेडी नॉकआउट हो चुका है। उसके बाद जैसा बोला था कि जीगॉड और लाला खेलते हैं आगे। जीगॉड यहाँ पे कोशिश कर रहा है फाइट लेने की, पहला कनेक्शन ढूंढा, नॉकआउट किया, जब तक मैं लाला यहाँ पे नॉकआउट हो जाएगा, because Lala was in open. OG के प्लेयर्स व्हीकल से घूम घूम के अलग अलग एंगल्स बना बना के डाउन कर दे प्लेयर्स को, और बड़े आराम से यहाँ पे लाला को भी डाउन कर दिया। जीगॉड लास्ट प्लेयर बचता है, जीगॉड को भी डाउन किया। अब जब यहाँ पर तीनों प्लेयर्स नॉकआउट हो चुके हैं, jonathan का है, जॉनी पीछे बैठा हुआ है, कवर फायर दे रहा है, क्योंकि जॉनी और इन तीन प्लेयर्स की जो डिस्टेंस है वो बहुत ज्यादा है, and Johnny can not directly travel here, ना जॉनी पीछे से कवर फायर्स पे पूरी की पूरी टीम को डाउन कर सकता है। सामने वाली टीम वापस से four man strong, three man strong हो जाएगी, और यहां पर godlike से jonathan ही बचेगा अकेला। और ये चीज एक बार नहीं, ये चीज आगे और इससे पहले कई बार हो चुकी है। We all know this कि एक पैटर्न चलता है जहां पे godl के तीन प्लेयर्स आगे बढ़ते हैं, शैडो का काम होता है एंट्री फ्रैग निकालना और अंदर जाना। अगर वो एंट्री फ्रैग आता है फाइट्स अच्छी आती है, बट अगर वहां शैडो नॉकआउट होता है, शैडो को कवर देने के लिए जीगॉड आता है, जीगॉड जब तक आता है तब तक वो डाउन होता है, फिर लाला आता है और जॉनी पीछे रह जाता है। सो ये जो स्ट्रैटेजी है बार बार एक बहुत बड़ा लूप होल क्रिएट कर देती है कि जॉनी अकेले बच जाता है and fights were not happening very well. So इस स्ट्रैटेजी को कवर अप किया इस नए रोस्टर ने, and look at how the new roster is actually playing. अगर तुम सिर्फ गन पावर के बेसिस से बात करो तो भी I would say कि काफी अच्छे तरीके से रोस्टर काम कर रहा है, because again Aditya is one of the player जिसको थोड़ा सा टाइम लगता है चलने में, तुम्हें थोड़ा समय देना पड़ेगा आदित्य को उस फॉर्म को पकड़ने में, एंड then Aditya अगर एक बार चला तो you know this कि वो बंदा लॉबी खाली कर सकता है। I always say this. And अगर तुमने स्टेडियम टूर्नामेंट जो चल रहा है, स्टेडियम के स्क्रिम्स, उसके मैचेस भी देखे, इनिशियल दो मैचेस में आदित्य आते ही मरा, आदित्य वाज the first one जो कि फिनिश होता हुआ दिखा। सो जो शैडो काम करता था एंट्री फ्रैगिंग अपनी टीम के लिए, वो काम अभी के लिए आदित्य कर रहा है। सो अगर आदित्य फिनिश भी हो जाता है, the IGL is still alive to see and give the calls, that's something different. अब अगर तुम इसी फाइट को देखो, दो प्लेयर्स जो हैं वो ऑलरेडी फिनिश हो चुके हैं, अब बचे हैं यहाँ पे दो players, but you will see the gun power. Jelly ने ड्राइव किया, आदित्य की तरफ से यहाँ पे स्प्रे पड़ता है, पहला बंदा डाउन।
मतलब इस फाइट के अंदर अगर तुम देखो तो डूम लास्ट प्लेयर बचा था, उसे भी डाउन कर आदित्य ने एक वन वी थ्री किया इस पूरे फाइट के अंदर। Aditya has raw gun power and you need someone who can utilize that gun power. अगर आगे के कुछ और मैचेस देखो ना, लुक एट दिस मैच जहां पे सारे प्लेयर्स शेल्टर की डिप्स के अराउंड या फिर ओपन में पोजीशन ले रहे हैं। ऑलरेडी सबसे पहले जेली रोटेट करा के कंपाउंड एरिया पकड़ा दिया अपनी टीम को। कंपाउंड के इलाका सिर्फ और सिर्फ टीम godl के पास है। हाँ, आदित्य ओपन में था, आदित्य जैसा बात की दो मैचेस इनिशियली बहुत जल्दी पिकअप हो गया, बहुत जल्दी फिनिश हो गया, बट बाकी टीम के पास कंपाउंड का अच्छा एरिया। इस मैच में मात्र दो फिनिशर्स है टीम के पास, बट पोजीशन दस, यानी कि टॉप थ्री तक गई है यहाँ पे team godlike. And look at the circle predictions and look at the circle rotations in this man. ऐसे सर्कल्स में generally what Shadow used to do is कि शैडो डिप्स पे खिलाता था। एंड इवन अगर मैं इसे हल्का फॉरवर्ड करूं तो तुम ये चीज एग्जैक्टली ये देखो यहाँ पे देख भी पाओगे कि अभी भी तुम देखो तो शैडो की जो टीम है यानी कि टीम शैडो, वो तुम्हें डिप्स के एरिया पे दिखेगी। तो what Shadow used to do is कि वो डिप का एरिया पकड़ते थे और डिप के एरिया पे दो बंदे और कंपाउंड जो सामने होते हैं उन पे दो बंदे, यानी कि एक टू टू स्प्लिट। अगर यहां पे मैं इसे फास्ट करूं शायद we can see this. Look at this, look at this, look at this. दो प्लेयर्स तुम्हें दिख रहे हैं डिप के पास और बाकी जो दो प्लेयर्स हैं वो जा रहे हैं सामने जो कंपाउंड्स है उनके ऊपर। So this is how Shadow used to play around these circles. वो डिप्स के एरिया पे खेलता था। बाकी अगर तुम्हें एक डेडिकेटेड वीडियो चाहिए शैडो क्लच गॉड की जो न्यू टीम है उसके ऊपर, तो do tell me in the comment section. मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा कि वाई आई थिंक कि शैडो की जो न्यू टीम है this can actually lift a trophy. मतलब ट्रस्ट मी, ये एक बहुत तगड़ी टीम बनने वाली है। But if you want a video tell me in the comment section. ना लुक एट दिस एरिया, यहाँ पे अभी भी तुम्हें कंपाउंड के एरिया पकड़ते दिखेगी टीम godlike और बाकी सारी टीमें सर्कल के बाहर है। godlike भी सर्कल के अंदर ज्यादा नहीं है, but still they have hard compound, चार दीवारी का कवर है और सारी टीमें लुक एट दिस सब सर्कल के अंदर आएंगे, सब सर्कल के अंदर नीचे आएंगे। इन सारी टीम्स का फ्रैग तुम कंपाउंड से बैठ के ले सकते हो। सो एक बहुत अच्छी स्ट्रेटजी। लुक एट दिस, ज्यादा एग्रेस नहीं किया टीम ने, एंडिंग सर्कल्स आ रहे हैं, आठ टीमें बस बची है, बट सिर्फ दो ही फ्रैग्स है टीम के पास। क्यों? क्योंकि they are not over aggressing, they are holding their spot, they are letting teams to come in and then they are fighting. So एक अलग स्ट्रेटजी है ये। सो इन शॉर्ट अगर तुम समराइज करो तो बिकॉज ऑफ जेली अब न्यू रोटेशंस और थोड़ा अनप्रेडिक्टेबल गेम प्ले आने वाला है टीम godlike का। आदित्य, हमने पहले ही बात की कि भाई ये बंदा तो रॉ गन पावर है, रॉ गन पावर है एकदम। प्लस वी हैव जॉनी जिसका काम है लेफ्ट टू राइट सारे फिनिशेस, सारे फ्रैग्स जमा करना अपनी टीम के लिए और कवर देने के लिए, सपोर्ट देने के लिए we already have zgod. So I think the lineup is doing very good, very well. हाँ, हमने सुना है कि गॉड शायद अभी एक छोटे ब्रेक पे जाएगा, सो डोंट नो नया प्लेयर कौन होगा and how team will work around him, but अभी के लिए तो ये team on paper one of the very good, one of the very strong teams लग रही है। Would love to see them performing. और अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर से करना। Do give me your feedbacks in the comment section ताकि मैं ऐसे और बहुत सारे वीडियो बनाऊं। I am planning of making a video on team Shadow also, और इवन हाइड्रा का जो नया रोस्टर है भाई वो भी बहुत अच्छा खेला है। लुक एट दिस, पहले ही मैच में ग्यारह फिनिशर्स का एक चिकन रन आया था, नॉर्डन वाले में भी अच्छा खेले। So if you want me to make a video कि क्या हाइड्रा की लाइनअप इस बार एक्चुअली रेडी है फॉर द टी वन एक्शन, तो do tell me in the comment section, मैं एक वीडियो हाइड्रा पे भी जरूर बनाऊंगा।